नमस्कार, स्वागत है आपका Self Study के चैनल पर। और आज हम अपनी इस वीडियो में चर्चा करने वाले हैं कि जो 14 साल से कम उम्र के जो बच्चे होते हैं उनसे घरेलू श्रम करवाया जा सकता है। मतलब कि उनको घर पे लाकर आपने किसी बच्चे को हायर कर लिया हो अपने घर के काम के लिए, तो वो चीज़ वैलिड है या नहीं, उसके ऊपर भारत के अंदर क्या कानून है, बच्चे का यहाँ पर किस तरीके से शोषण किया जाता है, किस तरीके से उसके ऊपर जोखिम भरे काम उससे करवाए जाते हैं, ये सारी चीज़ें जो है हम इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं। ये अभी मुद्दा हाल फिलहाल में चर्चा में क्यों आया, क्योंकि आपने देखा होगा कि दिल्ली के अंदर एक ऐसा ही मामला सामने आया है जिसमें 10 साल की बच्ची से एक कपल ने उनको हायर कर रखा था, उस बच्ची को हायर कर रखा था और उससे बहुत ज़्यादा काम करवाया जाता था। लोगों को जब ये बात पता चली तो वहाँ पर जो कपल है उसमें जो मेल है उसकी पिटाई भी वहाँ पे की गई। तब जाकर यहाँ पर ये मामला जो वो चर्चा में आया और बात चली कि भारत के अंदर जो बच्चे हैं, जो child labour है, उनके लिए क्या-क्या कानून जो वो बनाए गए हैं, इंटरनेशनली क्या कानून है, भारत में क्या-क्या सजा का प्रावधान है, ये सारी चीज़ें हम जो है इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले पीडीएफ के बारे में बता देता हूँ। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में टेलीग्राम का एक लिंक दिया मिलेगा, तो जाकर आप वहां से इस वीडियो की पीडीएफ जो है वो डाउनलोड कर सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। तो देखिए, अभी जैसे मैंने आपको बताया कि जो कपल था उन्होंने अपने 4 साल के बेटे की देखभाल के लिए एक 14 साल की बालिका को अपने पास रखा था। अब उसका शारीरिक और मानसिक तौर पर प्रताड़ित किया जा रहा था। ये जैसे ही मामला सामने आया, बहुत ज़्यादा ये हाईलाइट हुआ था। ये काफ़ी पुरानी न्यूज़ तो नहीं कहूँगा कि 28 जुलाई की है, अभी हाल ही में मैं इस पर कवर कर रहा हूँ। तो जब ये मामला सामने आया तो लोगों ने यहाँ पर जो मेल है, जो हस्बैंड है, उसकी काफ़ी पिटाई भी की, उनको पुलिस पकड़ के भी लेके गई। अब जो लेडी है, ये जो बच्ची है, इसकी जो माँ है, उसका कहना था कि मेरी बच्ची को इन्होंने इसलिए हायर किया था कि कहा था कि हम इसकी एजुकेशन का भी ध्यान रखेंगे, इसको पढ़ाएंगे लिखाएंगे, इससे ज़्यादा काम भी नहीं करवाएंगे। लेकिन यहाँ पर जिस तरीके के हालात निकल कर सामने आए कि उस बच्ची को खाना नहीं दिया जाना, काफ़ी ज़्यादा उसकी बुरी हालत हो गई थी, इतना ज़्यादा उससे काम करवाया जाता था, तो ये सारी चीज़ें जब सामने आई तो बहुत ज़्यादा एक तरीके से मामला काफ़ी गर्माहट हो गया था। अब ये जो अब बात करते हैं कि अब ये बाल श्रम यानी child labour है, उसमें घरेलू से जो रिलेटेड है। अब देखिए, आर्टिकल है हमारे देश के अंदर जिसमें बोला गया है संविधान में कि भाई आप 14 साल से कम उम्र के बच्चे को आप जॉब पे नहीं रख सकते, लेकिन वहां पर एक, एक अपवाद डाला गया है, वो जॉब पे आप किस पे नहीं रख सकते, आप उसको माइंस, फैक्ट्रीज, जो खतरनाक काम है उसमें नहीं रख सकते, तो क्या घरेलू काम में रख सकते हैं? अब यहाँ पर एक चीज आ जाती है, क्या घरेलू काम में उस पर रखा जाता है, क्या घरेलू काम में खतरा नहीं होता क्या? इसको भी हम डिस्कस करेंगे। फर्स्ट ऑफ ऑल तो हम ये बाल श्रम यानी कि child labour क्या होता है इसको समझते हैं। देखिए, कोई व्यक्ति, या तो आप हो गए, फॉर एग्जाम्पल कह रहा हूँ, आप हो गए या किसी दूसरे इंसान ने अपने काम के लिए या आपके काम के लिए किसी बच्चे को हायर करके आपके घर पे भेज दिया, वो घर का काम करेगा, तो इसको कहा जाता है घरेलू बाल श्रम। अब यहाँ पर ये जो आप समझ रहे हो ना, घरेलू कार्य में जो बाल श्रम से मतलब है उस सिचुएशन में उस बच्चे से काम करवाया जाना। एक तो उसकी जो उम्र है उससे कम आप उससे लेकर आए हो कि भाई एक रख दी गई हो कि हाँ आप इस न्यूनतम एज से नीचे काम नहीं करवा सकते, तो उस उम्र से नीचे आप उस बच्चे को लेकर आए हो। साथ ही साथ उस बच्चे को ऐसी सिचुएशन, ऐसे एनवायरनमेंट में रख रहे हो जहां उसकी स्वास्थ्य के लिए उसकी जान को खतरा है वहां पर, तो ये चीज आ जाती है। और घरेलू बाल श्रम जो खतरे हैं उसमें क्या क्या आते हैं, देखिए इंटरनेशनल लेबर ऑर्गेनाइजेशन के द्वारा ऐसा नहीं है कि घरेलू काम में खतरे नहीं होते, तो आईएलओ ने घरेलू कामगार के रूप में जो कुछ चीजें जो है वहां पर रखी हैं, पहचान की है जो काफी ज्यादा खतरनाक है बच्चों के लिए। भाई बच्चे हैं उसको नहीं पता कि ये चीज खतरनाक है या नहीं, तो वहां पर जब आप उससे बहुत कम उम्र के बच्चे को वहां पर रखते हैं तो ऑब्वियसली उसके लिए खतरा बहुत ज्यादा बढ़ जाता है। जैसे उस बच्चे से थकान भरे और काफी पूरे दिन पूरे दिन आपने उससे काम करवा लिया, केमिकल है घर के अंदर, भारी वस्तुएं उससे उठवाई जा रही हैं, चाकू हो गया, गर्म तवे हो गए, जैसी खतरनाक वस्तुओं का उसके उपयोग करवाया जा रहा है, और उसको खाना सही ढंग से नहीं दिया जा रहा, उसकी रहने की जो जगह है वो सही नहीं है, उसको कहीं पर भी रख दिया गया हो। साथ ही साथ ये खतरा तब भी बढ़ जाता है जब वो बच्चा वहां काम भी कर रहा है और वहां रह भी रहा है। तो ये सारी चीजें जो है वो आईएलओ ने बताई हुई हैं कि ये चीजें हैं जो वो बहुत ज्यादा खतरनाक है अगर एक बच्चे से घर के अंदर भी काम करवाया जा रहा है। अब भारत में जो बाल श्रम है उसकी स्थिति क्या है, उसकी सिचुएशन क्या है, उस पर स्टेटस पे जरा अब नजर मारते हैं। ये खुद सरकार के रिकॉर्ड है। नेशनल क्राइम रिकॉर्ड ब्यूरो 2022 की एक रिपोर्ट आई, उस रिपोर्ट में बताया गया 2021 में एक एक्ट है हमारे देश में, बाल श्रम निषेध और विनियमन अधिनियम 1986, यानी कि ये रहा child labour prohibition and regulation act 1986। इसके अकॉर्डिंग बताया गया सबसे हाईएस्ट केस कहां पर रजिस्टर किए गए, तेलंगाना के अंदर। उसके बाद असम इसका दूसरा स्थान आता है। बाल श्रम के विरोध अभियान में ये कैंपेन चलाया गया था, campaign against child labour CACL के द्वारा। इसमें एक सर्वेक्षण जो सर्वे किया गया, उस सर्वे में पाया गया कि पहले जो बच्चे थे 28.2% थे बाल श्रम में, उनकी संख्या बढ़कर 79.6% हो गई। ये जो 1818 के बच्चों पर ये जब सर्वे किया गया तो इसमें ये पाया गया कि ये जो बच्चे बढ़े हैं वो किस कारण बढ़े हैं, वो कोविड नाइन्टीन महामारी के कारण जो स्कूल बंद हो गए उसके कारण इन बच्चों को बाल श्रम करना पड़ा, उनकी घर की स्थिति बहुत ज़्यादा खराब हुई तब उनको बाल श्रम करना पड़ा। तो ये जो सर्वेक्षण यानी कि जो सर्वे किया गया, ये सारी बातें वहां पर निकल के सामने। भारत में सबसे ज्यादा बाल श्रम नियोक्ता वाले जो राज्य यानी एम्प्लॉयर जो है वो दे आ, मतलब कि बच्चे जो प्रोवाइड कराते हैं वो उत्तर प्रदेश, बिहार, राजस्थान, मध्य प्रदेश और महाराष्ट्र है।
भारत में जो ये आप child labour देख रहे हो वो अभी भी क्यों चल रहा है, क्यों अभी तक ये बंद नहीं हो पाया, क्या इसके पीछे कारण है? एक तो हमारे सामने निकल निकल कर आता है कि परिवार की जो सामाजिक और आर्थिक स्थितियां, यानी कि जो उसका सोशल और इकोनॉमिक कंडीशन है फैमिली की, उसकी एक सबसे बड़ी वजह बताई जा रही है। इसमें क्या है कि देखिए, भारत में जो घरेलू काम में जो बाल श्रम यानी जो child labour की वृद्धि के पीछे यानी जो इंक्रीमेंट हुआ है उसके पीछे जो कारण बताया गया है, एक परिवार का जो सोशल और उसकी जो फाइनेंशियल सिचुएशन है वो एक फैक्टर आपके सामने निकल कर आता है। क्योंकि यहाँ पर जो एक एडल्ट लेबर है उसको पूरी जो पर्याप्त मजदूरी है वो नहीं मिल पा रही। क्यों नहीं मिल पा रही? क्योंकि सही ढंग से पॉलिसीज जो है वो लागू नहीं की गई। अब उससे क्या होता है कि उसके परिवार का खर्चा चल नहीं रहा, खर्चा चल नहीं रहा तो अंततः प्रभाव किसके ऊपर पड़ता है? जो गरीब परिवार होता है, बच्चों पर वो बोझ पड़ने लग जाता है। अब बच्चे जो हैं मजबूरी में उनको काम करना पड़ जाता है। इस स्थिति में क्या होता है कि बच्चों को कम वेतन में भी काम करना पड़ता है, उन्हें उनकी शारीरिक और मानसिक क्षमता से, उनकी कैपेबिलिटी से भी अधिक काम उससे करवाने के लिए मजबूर किया जाता है। चौबीसों घंटे उनको घरेलू काम के लिए नौकर बना के रख दिया जाता है। गुलामी जैसी एक व्यवस्था वहां पे बन के रह जाती है और उसी जाल में वो फंस के रह जाते हैं। ये एक काफी गंभीर विषय है। आप एक गुलामी शब्द समझ रहे हो, सोचिए आपसे जब गुलामी करवाई जा रही है, आपसे मतलब आपको खाने के लिए सही ढंग से आपको खाना नहीं दिया जा रहा, आपको सही ढंग से सोने नहीं दिया जा रहा, आपसे काम पूरे दिन करवाया जा रहा है, आपको आराम नहीं करने दिया जा रहा, तो उस बच्चे के दिमाग पर, उसके शरीर पर कितना असर पड़ रहा होगा, मानसिक रूप से वो कितना ज्यादा प्रताड़ित हो रहा होगा, शारीरिक रूप से वो कितना ज्यादा प्रताड़ित हो रहा होगा। ये गुलामी शब्द बहुत ज्यादा खतरनाक है। हम एक स्वतंत्र देश में रहते हैं, वहां पर ये सब चीजें अभी भी चल रही हैं। तो अब एक जो फैक्टर दूसरा निकल कर आता है वो है मार्जिनलाइज जो कम्युनिटीज होती है, मतलब कि जिनको आसानी से टारगेट किया जा सकता है। देखिए, कुछ कम्युनिटीज यानी जो समुदाय है और परिवारों में अपने बच्चों को कृषि यानी एग्रीकल्चर के लिए, कालीन बुनाई के लिए या घरेलू सेवा जैसे कुछ कामों के लिए कार्य करने की परंपरा है वहां पर। और कुछ लोगों का यह भी मानना है कि जो लड़कियां होती हैं उनके लिए शिक्षा इतनी इंपॉर्टेंट है ही नहीं, तो उनको वो पढ़ाते ही नहीं है वहां पर। भारत के पश्चिम बंगाल, बिहार, उत्तर प्रदेश, झारखंड जैसे गरीब जो क्षेत्र हैं वहां पर बड़े शहरों में प्लान करने वाले जो जनजाति है यानी जो एसटी और एससी कम्युनिटीज हो गई, तो उनको आसानी से उनको टारगेट किया जाता है और उनका शोषण किया जाता है। एक, एक जो चीज़ है यहाँ पर जो शोषण है, कई को, काफ़ी सारों को तो पता ही नहीं चल रहा होता उनका शोषण हो रहा होता है, और वो उस चीज़ को एक तरीके से मानते हैं कि ऐसा ही करना होता है और वो उस चीज़ को लगातार करते चले जाते हैं। अब बात कर लेते हैं कि तीसरा फैक्टर क्या है इस पे। तीसरा फैक्टर हमारे सामने आता है विद्यालयों की जो खराब इंफ्रास्ट्रक्चर है। देखिए, भारत में कई सारे स्कूल ऐसे हैं जहां पर एक सही ढंग से पर्याप्त सुविधाएं नहीं है, जो टीचर्स हैं वो नहीं है, क्वालिटी एजुकेशन वहाँ नहीं है। अब एक गरीब परिवार जो है वो सो दूसरे स्कूल में भेजे, जो प्राइवेट स्कूल है, प्राइवेट स्कूल में फीस ज़्यादा है, फीस ज़्यादा का वो खर्च मतलब उसको उठा नहीं पाते, जिससे वो क्या करते हैं कि बच्चे को स्कूल भेजना ही बंद कर देते हैं। अंततः उनकी जो है स्कूल जाना बंद हो जाता है। अब वो स्कूल जाना बंद हो गए तो वो क्या करेगा बच्चा, ऑब्वियसली उसे काम करवाया जाएगा वहां पर। दूसरा है अप्रत्याशित, यानी आपने कल्पना ही नहीं की थी वैसा ही डिसरप्शन या लॉस हो गया हो। देखिए प्राकृतिक, जैसे अभी कोविड नाइन्टीन आ गया या कोई फ्लड आ गया या और कोई महामारी आ गई, जिसका क्या होता है कि समाज के जो सामान्य कामकाज वर्ग है उसके ऊपर बहुत ज़्यादा प्रतिकूल यानी कि अच्छा प्रभाव नहीं पड़ता, बहुत बुरा प्रभाव उनके पड़ता है। ऐसे में जो काफ़ी सारे बच्चे होते हैं वो अपने माँ बाप को खो देते हैं, उनके घर और जो बुनियादी सेवाएं हैं उन तक उनकी पहुंच कम हो जाती है। उन्हें जिंदा रहने के लिए किसी ना किसी प्रकार से कोई काम तो करना ही पड़ता है और उसके लिए वो मजबूर हो जाते हैं। अब मजबूर हो जाता है वो बच्चा तो क्या करता है, वही वो जो तस्कर होते हैं, जो अपराधी होते हैं, उनसे उनका शोषण किया जाता है, उनका शोषण करने लग जाते हैं वहां पर। बाल श्रम के सामाजिक आर्थिक प्रभाव क्या पड़ते हैं कि भाई आप बाल श्रम यानी child labour हो रहा है देश के अंदर, उससे सोशियो इकोनॉमिक क्या इंपैक्ट बनता है, सोशली क्या इंपैक्ट पड़ता है, इकोनॉमिकली क्या इंपैक्ट पड़ता है भारत पर। देखिए एक आता है रिड्यूस ह्यूमन कैपिटल एक्यूमुलेशन, मतलब कि जो आप child labour करा रहे हो तो बच्चों का जो कौशल है वही उनको आने वाले टाइम में उनके अंदर क्या पता क्या अनुभव उसके अंदर छुपा हो, मतलब अनुभव क्या क्या कहते हैं उसको, आ, कोई यार इंग्लिश वर्ड में क्या कहते हैं, एबिलिटी, हाँ उसके अंदर कोई एबिलिटी हो, वो आगे चलकर उसका अच्छे से यूज कर पाए, देश के कल्याण के लिए उसका यूज कर पाए। लेकिन वो चीज पहले ही मार दी गई क्योंकि उससे child labour करवाया गया, उसे एजुकेशन नहीं दी गई, वो पढ़ा लिखा नहीं, तो वहां पर उसके साथ क्या हुआ कि उसके भविष्य की जो प्रोडक्शन है, जो उसकी आय है, उस पर प्रभाव पड़ गया। अब दूसरा हमारे सामने आता है कि निर्धनता यानी गरीबी और जो child labour की स्थिति का बना रहना। जो child labour है अकुशल नौकरी, जिसमें कुशलता की नौकरी मतलब कुशलता की जरूरत नहीं पड़ती नौकरियों में, तो वो ऐसी नौकरियों में जाता है जहां पर सिर्फ और सिर्फ बोझा ही उठाना होता है, सिर्फ और सिर्फ ऐसा काम करना पड़ता है जिसमें दिमाग नहीं लगाना पड़ता। तो वहां पर वो कम जो आय है उसके चलते वो क्या करता है, काम करने लग जाता है, जिससे गरीबी और जो मौजूदा child labour है उस चक्कर में फंस जाता है। अब यहाँ पर बहुत कम लोग समझ पाते हैं कि उन्होंने वो चीज़ सही, अपने बच्चों को वो चीज़ क्यों सहने दे। वो सोचते हैं कि यार हमने भी यही किया, हमारे बच्चे भी यही करेंगे, उनके आने वाले बच्चे भी यही करेंगे, तो वो एक चक्कर में जो है वहाँ पर वो फंस के रह जाते हैं। उसके अलावा हमारे सामने आता है जो तकनीकी, जो टेक्नोलॉजी है उसकी जो प्रगति होनी थी, जो एक आर्थिक विकास होना था, उसमें बाधा आ जाती है। देखिए बाल श्रम जो है वो तकनीकी प्रगति और जो एक इनोवेशन है उसको बाधित करता है, जिससे क्या होता है एक काफी लंबे टाइम के लिए आर्थिक वृद्धि और जो डेवलपमेंट है वो धीमा हो जाता है देश के अंदर।
अधिकारों और अवसरों का अभाव। Child labour बच्चों की शिक्षा, स्वास्थ्य, उनकी सुरक्षा, इन सब के अधिकारों से उनको वंचित रखता है कि भाई उनको प्रॉपर शिक्षा मिलनी चाहिए, उसको भी सही ढंग से एनवायरनमेंट में रहने का अधिकार है, उसको भी प्रोटेक्शन मिलना चाहिए। ये सारे जो अधिकार हैं वो वंचित रह जाता है, उसको पता ही नहीं होता है उसके पास वो अधिकार है जिससे उसका शोषण हो रहा होता है, जिससे उस, उनके लिए भविष्य के अवसर तथा सामाजिक गतिशीलता सीमित हो जाती है। सामाजिक विकास और एकजुटता की कमी। देखिए, child labour किसी देश के भीतर जो सामाजिक विकास है, सोशल डेवलपमेंट है और जो एकजुटता है, एक साथ मिलकर रहने वाली, उसको वो बहुत ज़्यादा कमज़ोर करता है। साथ ही साथ सामाजिक स्थिरता और लोकतंत्र पर बहुत ज़्यादा प्रभाव पड़ने लग जाता है। स्वास्थ्य का, अब ये सोचिए आप, इससे प्रभाव कैसे पड़ेगा, सामाजिक स्थिरता पर क्या प्रभाव पड़ेगा और जो लोकतांत्रिक व्यवस्था है उस पर कैसे प्रभाव पड़ेगा। ये काफ़ी सोचने वाली बात है कि भाई आपने एक बच्चे को सोचिए, एक बच्चे को आपने ऐसे रखा कि उसके जो सारे अधिकार है उसको कभी बताया ही नहीं, उससे लगातार आपने उसको काम करवाया, जिससे क्या होता है कि वो अपने आप को दूसरों से अलग समझने लग जाते हैं। कहीं ना कहीं उसके मन में भेदभाव की स्थिति आ जाती है, तो वो सोचता है कि यहाँ पर मेरे लिए कुछ नहीं है, कोई लोकतांत्रिक व्यवस्था नहीं है, तो वो वहां पर एक तरीके से हटकर तो जो सामाजिक स्थिरता चल रही थी, मिलजुल कर रहने वाली, वो चीजें जो है वो काफी ज्यादा प्रभावित होने लग जाती हैं। ये तो एक बच्चे की बात है, ऐसे सोचिए कितनी ज्यादा संख्या के अंदर लोग लगे हुए हैं, बच्चे लगे हुए हैं, जिनके उनके अधिकारों से उनको, उनको दी, नहीं दिया जाता, उनसे उनको वंचित रखा जाता है। फिर इसके अलावा क्या प्रभाव पड़ता है, स्वास्थ्य पर नकारात्मक प्रभाव। जो child labour के कारण जो है बच्चों को अलग-अलग तरीके के जोखिमों का सामना करना पड़ता है, जैसे शारीरिक चोट होगी, बीमारी होगी, उनके साथ गंदा व्यवहार किया जाता है, उनका शोषण का उनको सामना करना पड़ता है, जिससे उनके शारीरिक रूप से, उनके मानसिक रूप से उनके ऊपर स्वास्थ्य, उनके स्वा-, उनके स्वास्थ्य पर प्रभाव पड़ता है। मृत्यु दर बढ़ जाती है, जीवन जीने की जो इच्छा है वो बहुत ज़्यादा कम हो जाती है, मतलब कि मुझे सही से लाइफ मिलेगी, तो इससे जो है वो काफ़ी ज़्यादा प्रभाव पड़ता है। गवर्नमेंट ने क्या-क्या किया या इंटरनेशनली क्या-क्या जो नियम है वो क्या है। देखिए, एक राइट टू एजुकेशन है हमारे देश के अंदर 2019, आर्टिकल 24 है जो ये बोलता है कि जो एम्प्लॉयमेंट है चिल्ड्रन अंडर 14, जो 14 साल से कम उम्र के बच्चे हैं, उनको जो खतरनाक जॉब है जैसे कि फैक्ट्री होगी, माइन होगी, उसमें आप नहीं लगा सकते। हाँ, ये जो है वो प्रतिबंधित नहीं करता किसी बच्चे को हार्मलेस और इनोसेंट वर्क के लिए। लेकिन क्या हुआ, child labour prohibition and regulation act आया 1986, इसने इसको मैं अमेंडमेंट किया गया 2016 में, और इसने कहा कि जो 14 साल के बच्चा है उसको किसी भी तरीके से काम पे नहीं लगाया जा सकता, ऑल ऑक्यूपेशन एंड प्रोसेस, इसमें आप किसी भी तरीके से उसको काम में नहीं ले सकते बच्चे को जो 14 साल है उससे कम उम्र के बच्चे को। फैक्ट्री एक्ट है 1948, national policy on child labour 1987 है, पेंशन पोर्टल हो गया। ये एक आप देखिए इंटरनेशनल है ये, ratifying convention of the international labour organisation, जिसमें दो तरीके के हैं, एक मिनिमम वेज कन्वेंशन 1973 है नंबर 138, ये ध्यान रखने वाली चीज़ें हैं। एक the worst form of child labour convention 1999 में हुआ था, नंबर 82, 182। ये आपको चीज़ों को ध्यान रखना है। अब बात कर लेते हैं आगे की राह, यानी कैसे इस चीज़ को सुधारा जा सकता है। सरकार को क्या करना होगा, ये जो child labour है इसको रेगुलेट और इसको प्रतिबंध करने वाले कानूनों को, जो उनके पास भारत के अंदर कानून है उनको इंटरनेशनली जो स्टैंडर्ड बनाए गए उनके अकॉर्डिंग बनाना चाहिए। सरकार को पर्याप्त रिसोर्सेज, यानी जो आवंटन है भाई, हर एक को रिसोर्सेज सही ढंग से मिल रहा है, उनकी क्षमता, उनका समन्वय, उनके डेटा, जवाबदेही, ये सब जो राजनीतिक इच्छा के माध्यम से यह भी सुनिश्चित करना चाहिए कि कानूनों को प्रभावी ढंग से बनाया गया और उनको लागू किया गया। सरकार को गरीब और कमजोर परिवार को व्यापक सामाजिक सुरक्षा और आर्थिक सहायता प्रदान करनी चाहिए ताकि जो उनके बच्चे हैं वो child labour यानी कि किसी घरेलू काम में या घरेलू श्रम में या किसी भी तरीके के श्रम में काम करने की जो व्यवस्था है उनके पास ना आए। सरकार को यह भी सुनिश्चित करना चाहिए कि शिक्षा का जो अधिकार है 2019 संविधान के आर्टिकल है 21 ए, उनके अनुरूप सभी बच्चों को 14 साल से कम उम्र के बच्चों को निःशुल्क और अनिवार्य रूप से शिक्षा प्राप्त होनी चाहिए। देखिए, ये जो चीज़ मैं मानता हूँ ना कि देश में कुछ फ्री हो ना हो, लेकिन एजुकेशन फ्री होनी चाहिए। एजुकेशन फ्री होगी ना तो वो बच्चा आने वाले टाइम में खुद ना कुछ ना कुछ वो कर लेगा। लेकिन यहाँ पर जो है एजुकेशन पे मैं अभी जाकर कुछ फोकस किया जा रहा है, लेकिन पहले इतना फोकस नहीं हुआ करता था। आप सोचिए जिस देश में ये बात बहुत पहले ही रख दी गई थी कि नीति निदेशक तत्व में है हमारे देश में ये कि हम जो स्टेट है उसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी होगी कि वो 14 साल से कम उम्र के बच्चे हैं उनको अनिवार्य रूप से शिक्षा प्रदान करे। जब उसके पास ये, जब आप कॉन्स्टिट्यूशन पढ़ेंगे तो वहां लिखा है कि जब उसके पास पैसे हों तब वो इन चीजों को लागू कर सकता है। वहां पर कोई फंडामेंटल चीज नहीं बनाई गई। अब सोचिए ये चीज अगर फंडामेंटल आधिकारिक रूप से वो चीजें लागू कर दी जाती तो वहां पर उस बच्चे को उसका अधिकार का शोषण हो रहा है तो वहां पर सुप्रीम कोर्ट इंटरफेयर करता, ये सारी चीजें वहां पर हो रही होती। तो मुझे लगता है कि ये सारी चीजें बहुत ज़्यादा ज़रूरी हैं लागू होना, बहुत एक दृढ़ इच्छा चाहिए इनको लागू करने के लिए। आई होप्स आने वाले टाइम में ये सब चीज़ें लागू भी हों। तो उम्मीद है जो आज का जो टॉपिक है वो आप लोगों को समझ में आ गया होगा कि child labour क्या होता है, इसके लिए क्या-क्या कानून बनाए गए हैं, इससे क्या-क्या प्रभाव पड़ते हैं। पसंद आई हो तो वीडियो मुझे कैसे बता सकते हैं, ऑब्वियसली लाइक का जो बटन है उस पर क्लिक करके एक ही बार करना, दो बार मत कर देना। और ज़्यादा ही पसंद आए हैं तो सब्सक्राइब कर सकते हैं चैनल को। पीडीएफ के लिए मैं ऑलरेडी बता चुका हूँ, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में टेलीग्राम का एक लिंक दिया मिलेगा, तो जाकर आप वहाँ से इस वीडियो की पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं। तो बस आज के लिए इतना ही था इस वीडियो में। Thanks for watching this video.